नमस्कार दोस्तों, Garden Gyan चैनल में आप लोगों का स्वागत करता हूँ। आज मैं आपको बताने वाला हूँ kalanchoe के बारे में और इसका अपडेट देने वाला हूँ दोस्तों। देखिए, ये मेरा ऑरेंज कलर का kalanchoe है और इसमें बर्ड्स आना शुरू हो गया है और देखिए ग्रोथ और प्लांट काफ़ी हेल्दी है। इस साल बारिश बहुत लेट तक हुआ, इसीलिए मैं इसे रिपोर्टिंग नहीं कर पाया, नहीं तो पहले कर देता तो प्लांट और हेल्दी दिखते और और बड़ा रहते। और प्लांट जितना आपका ग्रोथ में आता है दोस्तों उतना ज़्यादा फ्लावरिंग होता है। मैन इसका October और November सीज़न बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इस सीज़न में अगर इसमें ग्रोथ आप लाएंगे तो बहुत सारा फूल देता है, नहीं तो एक दो एक दो फूल आता है दोस्तों। और अभी देखिए October ख़त्म होने वाला है और आपके एरिया में बारिश अगर ख़त्म हो गया है तो इसे जल्दी से आप रिपोर्ट कर दीजिए। और इसका रिपोर्टिंग का वीडियो भी है, मीडिया कैसा लेना है और क्या-क्या डालना है इसके बारे में। ये देखिए दोस्तों, इधर सब रेड है मेरा और यहाँ पे एक ऑरेंज खिल गया है। ऑरेंज में सबसे पहले फ्लावरिंग होता है और सबसे पहले ये ख़त्म होता है और लास्ट में सबसे फ्लावरिंग होता है दोस्तों आपका पिंक में। और रेड में देखिए इसके बाद आ जाएगा। देखिए ये फ्लावर आना शुरू हो गया है। और इस स्टेज में आपको क्या डालना है दोस्तों वो मैं बता रहा हूँ। एन पी के उन्नीस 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 एक लीटर पानी में एक चम्मच डाल दीजिए और उसको आप गमले में डालिए और जो बच जाए उसे आप फोलियर स्प्रे कीजिए, पत्तों में भी और मिट्टी में भी दोनों तरफ देना चाहिए। उसके साथ दोस्तों आप मिला सकते हैं एग्रोमीन। एग्रोमीन लिक्विड फॉर्म में भी आता है और पाउडर फॉर्म में भी, वो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होता है। और वो अगर आप स्प्रे करते हैं फोलियर स्प्रे की तरह तो इसमें चमक आ जाता है और बहुत सारा फूल देता है आगे चल के ये। और दोस्तों मैं देखिए मेरा सभी प्लांट बहुत हेल्दी है और एक एक गमले में मैं दस बारह प्लांट लगाया हूँ और इनमें सब में फूल आना अभी शुरू हो जाएगा। और ये बहुत कॉस्टली प्लांट होता है दोस्तों। और देखिए एक एक प्लांट का कॉस्ट डेढ़ सौ दो सौ रुपया होता है नर्सरी में। और इसका बहुत लॉन्ग सीजन रहने वाला है, अभी ये खिलेगा और आगे चलेगा आपका अप्रैल मई तक। मेरे बहुत सारे व्यूअर्स पूछते हैं, कमेंट लिखते हैं, सर इसको छाँव में रखना है या धूप में। देखिए October के लास्ट वीक से इसे धूप में रखना शुरू कर दीजिए। अगर आपके एरिया में टेम्परेचर बीस डिग्री के नीचे जाने लगा है तो इसे आप फुल सनलाइट में रख सकते हैं। समर में खाली इसे ग्रीन नेट के नीचे रखना है बचाने के लिए, नहीं तो इसे आप सनलाइट में रखेंगे तो ग्रोथ आएगा और डिजीज़ नहीं लगेगा दोस्तों। और मेरा kalanchoe में क्यों फूल आ जाता है देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ रीज़न। देखिए अभी इवनिंग का पाँच बजा है और अभी से सनसेट होने लगा है। हमारा पहाड़ी इलाका रहता है और देखिए सूरज डूबने ही वाला है, तो अंधेरा जल्दी आ जाता है तो इसमें बर्ड्स आना शुरू हो जाता है। और जैसे रात लंबा होता है वैसे दोस्तों। और बहुत सारे लोग पूछते हैं इसमें मस्टर्ड केक लिक्विड डालना है या नहीं डालना है। देखिए मस्टर्ड केक लिक्विड मत डालिए इसमें। अगर मस्टर्ड केक लिक्विड आप डालते हैं तो बहुत डाइल्यूट करके डालेंगे तो चलेगा, नहीं तो थोड़ा मोटा दे देंगे तो उसमें से फंगस आ जाएगा और इसको सड़ाने लगेगा।
और अगर सनी डे में करेंगे तो ठीक है और क्लाउडी डे में करेंगे तो इसमें दोस्तों फंगस लगेगा और आपका प्लांट ग्रोथ में क्या आएगा, सब ख़त्म हो जाएगा। और यहाँ पे है देखिए मेरा पिंक, और पिंक में ग्रोथ बिल्कुल भी नहीं आया है, बहुत छोटा छोटा देखिए प्लांट है और अभी इनमें कलियाँ आ जाएगा। तो दोस्तों बड़ा नहीं कर पाया मैं इसको, इसमें अभी ज़्यादा फ्लावरिंग नहीं होगा, रिजल्ट इस साल मेरा अच्छा नहीं आया क्योंकि देखिए बारिश बहुत लेट तक हुआ और इसका कटिंग सब गलने लगा था जो कटिंग में लगाया था, तो बहुत मुश्किल से इसे बचाया हूँ। और येलो तो और सेंसिटिव होता है दोस्तों। तो इसमें फटाफट ग्रोथ लाने के लिए मैं एन पी के उन्नीस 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 और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स दे रहा हूँ और हफ्ते में दोस्तों दो बार दे रहा हूँ लाइट डोज करके, और देखते हैं कितना ग्रोथ आएगा और मैं इसका अपडेट भी दूंगा आप लोगों को। तो आपके Kalanchoe में अभी अगर बर्ड्स नहीं आ रहे हैं तो उसे अंधेरे में रखिए और टाइम बहुत है आगे, आपका अभी नहीं आया है तो November दिसंबर में आ जाएगा। और जब रात लंबा होता है दोस्तों और दिन छोटा होता है, उसी टाइम में क्राइसेंथेमम और इसमें फूल आता है जो गुलदाउदी होता है, तो डार्कनेस की पॉइंट है दोस्तों। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और मैं इस तरह मेरे Kalanchoe का देखभाल कर रहा हूँ और आगे भी इसका अपडेट मैं देता रहूँगा। फिर मिलते हैं और एक नए वीडियो में नए जानकारी के साथ। नमस्कार।